आइए स्टूडेंट एग्जाम्पल नंबर देखते हैं 15, 14 तक कंप्लीट हो चुके हैं, एग्जाम्पल 15 देखते हैं। एग्जाम्पल 15 में कह रहा है two point charges of charge values Q and small q, एक कैपिटल Q और एक स्मॉल q है, are placed at a distance x and x by two respectively from a third charge. एक तीसरा चार्ज है उससे x by two पर और x पर दो चार्ज रखे हुए हैं, ठीक है। और कह रहा है all charges being in the same straight line, तीनों चार्ज एक ही straight line में है। अब आपको बताना calculate the magnitude and the nature of charge capital Q. Capital Q charge का आपको मैग्नीट्यूड और नेचर बताना जिसकी वजह से such that the net force experienced by the charge small q is zero. भाई कैपिटल Q charge का नेचर क्या होगा और उसकी वैल्यू क्या होगी जिसकी वजह से स्मॉल q charge पर net force जीरो आए। तो पहले तो इसको बना लेते हैं, है ना। आपकी स्लाइड जो है सामने आ रही होगी, क्वेश्चन की स्लाइड आपने क्वेश्चन उतार लिया होगा, है ना, वरना एस एल और आपको बुक सामने रखनी है भाई, इतनी हेल्प करनी है कि एस एल और आप सामने रखो ताकि क्वेश्चन आपको पता चल जाए कि क्वेश्चन है क्या, वरना बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा कि क्या चल रहा है। फिर भी मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि आपको स्लाइड दे दूँ हर एक क्वेश्चन की, ताकि आप क्वेश्चन वहाँ से कॉपी पेस्ट कर लो और फिर इसको सॉल्व कर लो। भाई जिसके numericals जितने ज़्यादा तगड़े होंगे उसकी फिजिक्स उतनी ही तगड़ी होगी। उम्मीद यही करता हूँ कि आप लोग numericals अच्छे समझ रहे होंगे। एक एक numericals को समझो, बार बार वीडियो देखो ताकि numericals प्रॉब्लम अच्छे से आपकी सॉल्व हो जाए। सारे numericals करा रहा हूँ, टाइम लगेगा थोड़ा, लेकिन आपको थोड़ी मेहनत करवानी पड़ेगी मेरे साथ साथ, मुझे भी मेहनत करवानी पड़ेगी, खुद भी मेहनत करनी पड़ेगी। एग्जाम्पल नंबर 15 है ये। क्या कह रखा आपसे, the two point charges of values capital Q, भाई दो पॉइंट चार्ज हैं जिनकी वैल्यू कैपिटल Q है and small q are placed respectively, ठीक है, स्मॉल q ये आ गया, placed at a distance x and x by 2 respectively from a third charge 4q। भाई ये 4q से x डिस्टेंस पर तो ये है और x by 2 डिस्टेंस पर कौन है, ये है। इस तरह से क्वेश्चन था, ठीक है, क्वेश्चन इस तरह से था। अब आपसे पूछ रहा है calculate the magnitude and nature of the charge Q। इस Q का मैग्नीट्यूड क्या होगा और नेचर क्या होगा जिसकी वजह से Q पर net force कितनी आनी चाहिए, जीरो आनी चाहिए। भाई एक, एक बात ध्यान दो, मैं ये कह रहा हूं कि भाई फोर क्यू जो है प्लस का है, मान लेते हैं फोर क्यू प्लस का है, अगर Q को भी प्लस का ले लेते हैं तो क्या होगा, और ये भी प्लस का है, तीनों प्लस के हैं। इस कंडीशन में होगा क्या, इस कंडीशन में ये होगा कि फोर क्यू जो है इस छोटे वाले कमजोर चार्ज पर force लगा रहा होगा, ठीक है, ये इस पर रिपल्शन लगा रहा होगा और प्लस Q ये भी रिपल्शन लगाएगा, भाई ये भी रिपल्शन लगाएगा, तो इस कंडीशन में होगा क्या, इस पर net force कितनी आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। तो हमें यही तो देखना है, इस पर net force जीरो करनी है, तो इसका मतलब इस पर net force जीरो करने के लिए इस Q का वही नेचर लेना होगा जो इन दोनों का होगा। तो हम लिख देंगे for, for the equilibrium of small q, capital Q must have, must have the same sign as, as 4q and Q have. चलो ठीक है, इसमें यह है कि भाई आप पे, आपको इस पर net force निकालना, तो इसको पर net force निकालने के लिए जो इसका साइन होगा, जो इसका साइन होगा, वही साइन आपको यहाँ रखना है। एक्सप्लेन मैंने अभी आपको एक मिनट पहले ही किया कि इन इसका साइन भी इन दोनों के बराबर क्यों रखना, क्यों, क्योंकि ये इस पर रिपल्शन लगाएगा तो ये भी रिपल्शन लगाएगा, जिसकी वजह से इस पर net force जीरो आ जाएगी। ठीक है भाई, तो देख लेते हैं for equilibrium of small q। अब इसके इक्विलिब्रियम की बात कर लेते हैं, तो इस पर net force जीरो आना चाहिए। It means force between plus four Q and Q, four Q and Q ये किसके इक्वल होने चाहिए, force between capital Q and small Q. तो लिख देंगे हम force between capital Q and small Q, small Q and capital Q. तो लगाओ भाई force, Coulomb's लॉ है one upon four pi epsilon naught, इन दोनों चार्ज का multiplication, it means four Q into Q, और इन दोनों के बीच के डिस्टेंस इसका स्क्वायर, ये बराबर होगा इन दोनों के बीच लगने वाला force. लगाओ coulomb's लॉ से one upon four pi epsilon naught, पहला वाला चार्ज, दूसरा वाला चार्ज और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, जब इतना हिस्सा एक्स वाई टू है तो ये भी तो एक्स वाई टू बचेगा, तो डिस्टेंस हो जाएगी एक्स वाई टू इसका स्क्वायर। इक्वल के दोनों साइड में जो सेम सेम चीज़ें हैं उनको काट दो, इससे ये कट जाएगा, इससे ये कट जाएगा, एक Q से एक Q कट गया, इसका मतलब कैपिटल Q की वैल्यू जो होनी चाहिए फोर टाइम्स होनी चाहिए स्मॉल q के। ठीक है भाई, तो यही आपका आंसर है। भाई आपसे यही तो पूछा कैपिटल Q की वैल्यू कितनी होनी चाहिए, तो ये हो गई फोर क्यू। इसका नेचर क्या होना चाहिए, नेचर वही होगा जो फोर क्यू और Q का होगा, ताकि net force जीरो निकल कर आ जाए रिपल्शन की वजह से। ठीक है भाई, ये उतार लीजिएगा। इसके साथ साथ एक एग्जाम्पल और है जो है एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन, कॉपी कर लिया ये। एग्जाम्पल नंबर सिक्सटीन में क्या कह रहा है आपसे, a charge capital Q is to be divided on the two object. ठीक है, बहुत बढ़िया। कैपिटल Q चार्ज है, उसको दो भागों में डिवाइड कर दिया गया, दो भागों में डिवाइड किया है, तोड़ा है, दो बॉडियों के ऊपर चार्ज दे दिया कैपिटल Q को। हाँ हाँ हाँ, आगे कह रहा है what should be the values of the charges on the two objects so that the force between the objects can be maximum. एक चार्ज है, ये चार्ज दो बॉडी पर दे दिया तो ये चार्ज दो बॉडी में डिवाइड हुआ, तो ये कह रहा है कि ये चार्ज कितना कितना जाए कि इन दोनों के बीच force maximum लगे। तो हम कह रहे हैं लेट से, लेट से small q is given to one body while, हाँ भाई कैपिटल Q चार्ज टोटल था, स्मॉल q आपने किसी एक बॉडी को दे दिया तो बचा कितना भाई, स्मॉल q आपने एक बॉडी को दे दिया तो बचा कितना, ये capital Q minus small q। दस रुपए थे, दो रुपए आपने किसी को दे दिए तो बचे कितने इसके पास, दस माइनस दो मतलब आठ रुपए। समझ रहे हो, वैसे ही था कैपिटल Q चार्ज तो टोटल था, एक बॉडी पे Q गया तो ब-, दूसरी बॉडी पे कितना जाएगा, capital Q minus small q। वही है, लेट से small q is given to one body while capital Q minus small q on another body, लिख देता हूं अनदर बॉडी। ठीक है, अब इसको बना लेते हैं एक डायग्राम के थ्रू। डायग्राम के थ्रू कैसे बनाओगे, आपके पास एक बॉडी आ गई, एक बॉडी आ गई, एक पर आपने Q दे दिया और एक ने, एक पर आपने capital Q minus small q दे दिया। मान लेते हैं इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, स्मॉल r है। By Coulomb's law, by Coulomb's law, Coulomb's law से क्या होगा भाई, लगाओ force इन दोनों के बीच में। force क्या होगा, F is equal to Q one Q two, one upon four pi epsilon naught Q one Q two, और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस इसका स्क्वायर। अब ये force की वैल्यू maximum हो तो देखो force की वैल्यू maximum किसके साथ देख रहा है वो, चार्ज के साथ, कि चार्ज कितना कितना दें कि force की वैल्यू maximum आए। तो जिसकी वैल्यू maximum पूछे उसका डिफरेंशिएशन करते हैं उसके रिस्पेक्ट में जिसको आप, जिसको आप डिवाइड कर रहे हो। तो यहां पर आपने चार्ज को डिवाइड किया है तो आप डिफरेंशिएशन करोगे इस force का चार्ज के रिस्पेक्ट में। लिखेंगे for maximum force, maximum force के लिए D F upon D Q ये जीरो होना चाहिए। force का डिफरेंशिएशन करना चार्ज के रिस्पेक्ट में तो ये जीरो होना चाहिए। मैंने एरो दिखा दिया, लगाओ डी अपॉन डी क्यू ऐसे रहेगा, एफ की वैल्यू रखो, एफ की वैल्यू कितनी है वन अपॉन फोर पाई, इसको स्क्वायर ब्रैकेट में दिखा देता हूँ, one upon four pi epsilon naught Q capital Q minus small q upon R square, ये किसके बराबर होना चाहिए, जीरो के।
ठीक है भाई। अब जिसका हम जिस, जिसके रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करते हैं ना, उस टर्म को रोकते हैं, बाकी सब कांस्टेंट बन जाती हैं। ठीक है, तो देखो Q वाली टर्म कौन सी है, ये रही, बाकी सब कांस्टेंट, तो बाकी सबको बाहर भेज दो। One upon four pi epsilon naught, one upon R square बाहर, अंदर आ जाएगा डी अपॉन डी क्यू, और ये भी इसको ऐसे लिख दो, इसकी मल्टीप्लाई अंदर कर दो, small q into capital Q minus square Q square, हम ये हो गया बराबर जीरो के। अब जो कांस्टेंट टर्म है उसको जीरो के नीचे पहुंचा दो तो जीरो हो जाएगा, तो डायरेक्ट करते हैं D upon D Q, Q Q minus Q square is equal to zero. अब देखो हम डिफ्रेंशिएशन कर रहे हैं भाई, हमें पता है, हमने एक फॉर्मूला पढ़ रखा है, अगर x की पावर n का डिफ्रेंशिएशन करते हैं, d अपॉन डी एक्स करते हैं, तो पावर पहला आ जाती है और पावर में से एक माइनस हो जाता है। क्लियर है फंडा ये। अब यहाँ भी कुछ ऐसे ही लगेगा। और एक चीज़ और दिखाते हैं, मान लेते हैं x के रिस्पेक्ट में किसी का डिफ्रेंशिएशन कर रहे हो, किसका कर रहे हो, चलो x का ही कर रहे हो x के रिस्पेक्ट में, तो जिसका जिसके रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करते हैं तो वैल्यू देता है वो वन। जैसे कि आप d y upon d y कर दोगे तो वैल्यू वन आ जाएगी, d theta upon d theta कर दोगे तो वैल्यू वन आ जाएगी। आप ये भी कह सकते हो तो एक बार कट जाएगा, ये भी कह सकते हो कि सर एक बार कट गया। ठीक है, तो यहाँ ऐसे ही करते हैं। आपको स्मॉल क्यू के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएशन करना, तो स्मॉल क्यू वाली टर्म देखो ये रही, तो स्मॉल क्यू की, अ, क्यू का ही डिफ्रेंशिएशन करना, तो कैपिटल क्यू तो कांस्टेंट बाहर को निकल कर आ जाएगा, डी अपॉन डी क्यू और यहाँ पर क्यू ये रहा। अब ये डिफ्रेंशिएशन इसका भी होगा minus D upon D Q और ये क्यू स्क्वायर बराबर जीरो। ठीक है भाई, चलो डिफ्रेंशिएशन करते हैं, करो डिफ्रेंशिएशन। जब डी क्यू का डी क्यू के रिस्पेक्ट में करोगे तो वन आ जाएगा, तो मतलब यहाँ पर कैपिटल क्यू माइनस, अब यह क्यू स्क्वायर है मतलब एक्स की पावर एन का, तो पावर पहला आ जाएगी, पावर में से एक माइनस हो जाएगा, तो क्यू स्क्वायर का करेंगे तो टू पहला आ जाएगा, टू पहला आ जाएगा। अब ये कूदता फुदकता ना तो ये पहले आ जाएगा और पावर में से एक कम हो गया, तो क्यू की पावर में से दो में से एक करोगे, भाई एक चुरा कर ले गया कोई, जब एक चुरा कर ले जाएगा तो एक बचेगा ना इसके पास, तो क्यू आ जा बराबर जीरो। अब Q is equal to कितना आ जाएगा, टू क्यू के। आपको वो कैपिटल स्मॉल क्यू पूछा कि स्मॉल क्यू कितना होना चाहिए, तो स्मॉल क्यू होना चाहिए कैपिटल क्यू का जस्ट आधा। तो इसका मतलब ये हुआ अगर आपको कैपिटल क्यू दो बॉडियों पर देना है ताकि इनके बीच में maximum force लगे, तो इस क्यू को दो हिस्सों में तोड़ दो, Q by two, Q by two, तभी maximum force लगेगा, अदरवाइज नहीं। तो ये था इस क्वेश्चन का जवाब कि maximum force कब लगेगा। तो maximum force तब लगेगा जब इस चार्ज को दो इक्वल पार्ट्स में तोड़ दोगे, डिवाइड कर दोगे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं आया? सच में नहीं आया? आ जाएगा, दोबारा देखो।